सूप्रभात मेरे प्यारे बच्चों, बच्चों आज हम अपनी हिंदी विश्य की कक्षा में सीखेंगे कि कौन सी वस्तू को किस प्रकार से तोला जाता है अर्थात बच्चों कुछ वस्तू को हम तोल कर खरीदते हैं, कुछ वस्तू को हम नाप कर खरीदते हैं और कुछ वस्तू को गिन कर खरीदा जाता है तो बच्चों आईए हम जानते हैं कि किस वस्तू को किस प्रकार से खरीदा जाता है बच्चों सबसे पहले हम जानते हैं आम के बारे में आम को किस प्रकार से खरीदा जाता है आप सभी को पता होगा कि आम को हम तोल कर खरीदते हैं तो बच्चों आम को खरीदने की विदी होती है तोल कर आम को तोल कर खरीदा जाता है बच्चों उसके बाद है केला बच्चों केले को हम दो प्रकार से खरीद सकते हैं तोल कर भी और गिन कर भी तो केले को गिन कर और तोल कर दोनों प्रकार से खरीदा जा सकता है बच्चों उसके बाद है आटा बच्चों आटे को ना ही तो गिना जा सकता और ना ही इसको ना पा जा सकता तो इसे लिए आटे को खरीदने की विधी होती है तोलना आटे को तोल कर खरीदा जाता है बच्चों आईए अब हम जानते हैं पैंसिल के बारे में आप सभी ने बाजार से पैंसिल तो खरीदी ही होंगी तो आप पैंसिल कैसे खरीदते हैं? शाबाश पैंसिल को गिन कर खरीदते हैं तो बच्चों पैंसिल को खरीदने की वीधी क्या है गिनना पैंसिल को गिन कर खरीदा जाता है बच्चों अब चित्र आता है कमीज का तो बच्चों कमीज को भी हम गिन कर खरीदते हैं कमीज को कैसे खरीदा जाता है गिन कर शाबाश बच्चों चलिए अब चीनी के बारे मे जानते हैं बच्चों क्या आप चीनी को गिन कर खरीद सकते हैं नहीं खरीद सकते तो बच्चों चीनी को खरीदने की विद्धी होती है तोल कर चीनी को हम तोल कर खरीदते हैं बच्चों उसके बाद है टौफी अब आप बताईए जब आप टौफी खरीदते हैं तो दुकान आपको टोफी कैसे देता है गिनकर ये तोलकर शाबाश टोफी को गिनकर खरीदा जाता है बच्चों उसके बाद है कपड़ा कपड़े को खरीदने की वीदियो होती है नापना तो बच्चों कपड़े को नापकर खरीदा जाता है बच्चों अब हम बात करते हैं डाल की क्या आप बता सकते हैं डाल को हम कैसे खरीदते हैं तोल कर गिन कर या नाप कर शाबाज बच्चों डालों को तोल कर खरीदा जाता है क्योंकि इसे ना ही तो गिन सकते हैं और ना ही इसे नाप सकते हैं इसलिए दाल को तोल कर खरीदा जाता है बच्चों आशा है आप सभी को ये वीडियो अच्छे से समझ में आ गई होगी तो बच्चों अभी के लिए धन्यवाद फिर मिलेंगे तब तक आप अपना ध्यान रखें और ध्यान से पढ़ें